नमस्कार। mithun rashi के जातकों के लिए अक्टूबर 2020 का मासिक राशिफल किस तरह की फल सूचनाएं सामने लेकर आ रहा है, इसका संपूर्ण चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। प्रथमतः ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं, भले ही स्वास्थ्य हो, नौकरी, व्यापार, मानसिक सुख, यात्राएं और भाग्य, कर्म, लाभ के साथ में जुड़ी हुई हमारी गतिविधियां, ये सब कुछ कैसे रिफ्लेक्शंस सामने रखेंगी, ये एक प्रमुख विषय जनित स्थितियां। तो वहीं पर कौन-कौन सी तारीखों के साथ में ये ग्रहीय व्यवस्थाएं परिवर्तित होंगी, तो एक स्पेसिफिक स्पैन ऑफ टाइम के साथ हमको क्या चेंजेस करने चाहिए, कहाँ रुक कर चलना है और कहाँ दुगनी रफ्तार के साथ में भागना है, ये भी हम यहाँ समझने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। प्रथमतः ग्रह गोचरीय व्यवस्थाएं। चंद्रमा प्रतीकात्मक तौर पर राशि स्थान में ही विराजित करके दिखाए गए हैं। इनकी पोजीशंस को चेंज करके दिखाना मासिक राशिफल में संभव नहीं, किंतु जो दिनमान की गतिविधियां होती है वो हम उसी आधार पर यहाँ पर जोड़कर देखेंगे। आप देखेंगे कि शुक्र की जो स्थितियां हैं वो अक्टूबर महीने के प्रमुख स्तर के ऊपर ज़्यादातर दिनों में यहाँ पराक्रम भाव में ही रहने वाली होगी। 17 अक्टूबर को सूर्यदेव चतुर्थ भाव से पंचम में प्रवेश कर जाएंगे। उसके पहले कन्या राशि स्थान में ही रहेंगे। ये काल पुरुष की कुंडली के अनुसार हृदय स्थान है और सूर्यदेव यहीं गमन करने वाले होंगे। उसके बाद नीचस्थ स्थितियों में आ जाएंगे। बुधादित्य योग भी बनेगा। बुध इस पूरे ही महीने आंतरिक शक्ति के अधिपति पंचम भाव में ही रहेंगे, शुक्र के राशि स्थान में चलायमान। तो वहीं 23 सितंबर 2020 से राहु और केतु अपने राशि संचरण को परिवर्तित कर गए हैं। तो इसी वजह से केतु वृश्चिक में, साथ ही साथ में राहु वृषभ राशि स्थान में अब गमन करने वाले हैं। सप्तम भाव में देवगुरु बृहस्पति मार्गी भी हो चुके हैं, मूल त्रिकोणस्थ भी रहेंगे। 20 नवंबर के पहले पहले के समय अंतराल में स्वराशि में विराजित ज्ञान के अधिपति वृद्ध ग्रह व्यापार के अंदर किस तरह के प्रयोजनों को लेकर आ सकते हैं, ये भी हम समझेंगे। अष्टम भाव में शनिदेव गमन कर रहे हैं, इसी वजह से आपको ढैया का अंतराल भी यहाँ पर चल रहा है। 29 सितंबर से शनिदेव भी मार्गी हो चुके हैं। तो वहीं मंगल आप देखेंगे कि दशम भाव में एक तरह से देखा जाए तो लाभ भाव और षष्ठ भाव के अधिपति कर्म भाव में रहेंगे और बृहस्पति के राशि स्थान में रहेंगे। हालांकि वक्रगत चलने वाले हैं इस पूरे ही महीने के स्पेसिफिक लेवल के ऊपर। तकरीबन तकरीबन 26-27 दिनों के लिए कहा जा सकता है कि मंगल यहाँ पर वक्रगत स्थितियों में ही चलेंगे। शुरुआत करते हैं हम प्रथम भाव के साथ में ओवरऑल पोजीशंस क्या क्या रही हैं।
आप देखें कि जो राशि भाव के अधिपति हैं वो नवम पंचम का सहयोग बना रहे हैं। ढैया के अंतराल में संघर्ष मिलते हैं, किंतु जब आपकी क्षमताएं साथ दे रही हो, जिस निर्णय की ओर आप जा रहे हो और वहां आपको पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस मिले, तो कहीं ना कहीं हम खुद को सही प्रूव कर पाते हैं। नौकरी पेशा जीवन के अंदर आप किसी भी चेंज की ओर जाना चाहते हैं, कंफर्ट जोन की एक्सपेक्टेशंस इस महीने नहीं रखें, किंतु चेंज आपके लिए नए एक्सपीरियंसेस देने वाला हो सकता है। आपको एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लग रहा है कि अब यहाँ हमको बहुत नहीं रुकना चाहिए, चेंज की तरफ जाना चाहिए, अपॉर्चुनिटी सामने है, ये भी मालूम है कि इस अपॉर्चुनिटी के साथ में कुछ दुविधाएं भी बनी हुई है, किंतु स्वीकार करके आगे बढ़ना, संघर्षों को आत्मसात करना और अपनी सिचुएशंस को थोड़ा सा सुधारने का प्रयास करना प्रमुख गंतव्य इस महीने आपका रहे। सारे ही डर को दरकिनार करके आप ऐसे निर्णय की ओर गमन करने वाले जरूर रहें। व्यापारिक जीवन के अंदर अर्थ लाभ के संकेत हैं। जिस आत्मविश्वास के साथ में आप चल रहे हैं और जो इन्वेस्टमेंट्स आपने किए हैं कंटेम्प्ररी टाइम के अंदर, वो आपके लिए सही साबित होने वाले रहेंगे। ये भी एक स्पेसिफिक लेवल है, ये ध्यान रखिएगा कि किसी भी अनजान व्यक्ति से किसी भी तरीके की सौदेबाजी करने से आपको व्यापारिक जीवन के अंदर बचना चाहिए। कई बार ऐसे लोग बहुत सारी फैसिनेशंस को अपने भीतर समेट कर आते हैं और चकाचौंध का एक ऐसा प्रतिबिंब बना देते हैं, हमको लगता है कि यहीं से जीवन एक नए चढ़ाव की ओर जाएगा, किंतु होता उल्टा है। ऐसी स्थितियों से आपको थोड़ा सा बचना चाहिए। तो कुल जमाजोड़ मानसिक चेतनाएं साथ रहने वाली होंगी, लाभ में वृद्धि रहेगी, आत्मविश्वास के साथ में आप जो भी निर्णय आज लेंगे लंबे समय तक आपके लिए उसकी सार्थकता साथ बनने वाली रहेगी। वहीं द्वितीय भाव की मैं चर्चा करूं तो शनिदेव का जो दृष्टि संबंध है वो द्वितीय भाव के साथ में बना हुआ है। कुटुंबी जनों के साथ किसी भी तरीके का आप जो वाणी के साथ में विकार निकल कर आता है, रिएक्टिव अप्रोच निकल कर आती है, उससे बचिएगा। कुटुंबी जनों के साथ में ही आपका कोई व्यापारिक स्तर भी चल रहा है, तब भी उसमें किसी भी तरीके का आपको लगता है कि कंफ्यूजन है, विभेद है, अभी हमको थोड़ा सा रुक कर सोचना चाहिए, तो उन्हीं प्रवृत्तियों के साथ में आप चलिएगा। वाणी संबंधित कार्यों में जितना धैर्य आप रखते हैं उतना अच्छा है। देखिए, बुध की स्थितियां नवम पंचम बनाते हुए सहयोग तो करेगी और 17 अक्टूबर के बाद में जब बुधादित्य बन जाएगा तो प्रॉफिटेबल अप्रोच है, किंतु वाणी कई बार बने हुए कार्यों को बिगाड़ देती है तो बिगड़े हुए कार्यों को बना भी देती है। यहाँ बने हुए कार्यों में हमको सावधान रहने की आवश्यकताएं वाणी के साथ में रहेंगी। कई बार व्यक्ति को ज्ञान का अभिमान आने लगता है और जब भी शनिदेव दसवीं दृष्टि से पंचम भाव को देख रहे हों और बुध वहां विराजमान हो तो व्यक्ति को ज्ञान का अभिमान आता है और जब उसे अपनी गलती का भान होता है तब तक समय बहुत आगे निकल चुका होता है। ऐसी प्रवृत्तियों से आप ध्यान रखें। मार्केटिंग की जॉब के अंदर हैं, जो भी कह रहे हैं बहुत ज़्यादा सोच समझकर अपनी बातचीत को आप रखने वाले रहें, किंतु अर्थ प्रधानता में स्थायित्व बना रहेगा। भले ही शनिदेव की ढैया है, किंतु इसके साथ में ही जब शनिदेव भी मार्गी हों, देवगुरु बृहस्पति व्यापार भाव में मार्गी चल रहे हों, तो आपके लिए अर्थ प्रधानता निकल कर आती है, स्थायित्व भी बहुत आसानी से बना रहता है। थर्ड हाउस में यहाँ शुक्र हैं, तो इसी वजह से आप जहां पर भी चेंजेस में गए, जॉब में आपने चेंजेस किए, बिजनेस के अंदर बहुत ज्यादा ज़रूरी परिवर्तनों की तरफ आप गए और उन परिवर्तनों के साथ जाने की वजह से आपके लिए कुछ कंफर्ट जोन छूटे, किंतु जो आपका अनुभव था, जो आपकी ऊर्जा थी, वो पूरे तरीके से यहाँ आपको सपोर्ट करने वाली रहेगी। जॉब में कोई भी चेंज आया है, भले प्रोफाइल चेंज हो या एक ऑर्गेनाइजेशन का चेंज हो, शुक्र सपोर्ट देंगे, आपके व्यक्तित्व में निखार लेकर आने वाले होंगे। तीव्रगामी चलते हुए आप कई ऐसे निर्णय लेते चले जाएंगे जो बिल्कुल सफल और सुगम सिद्ध होने वाले रहें। ये थर्ड हाउस की स्पेसिफिक पोजीशन है। तो वहीं आप धैर्य अपने साथ लेकर चलिएगा, एंग्जाइटी आपको सताने वाली नहीं रहे। देखिए, भाग्य का सहयोग है, आप प्रयास कर रहे हैं और जैसे ही वो कार्य भाग्य के सहयोग से पूर्ण होने वाला था और मन में एंग्जाइटी का एक इशू आ गया और आप वहां से पलट कर रह गए, दुविधाएं सामने आ सकती हैं, उनसे बचिएगा। हृदय में साहस को उत्पन्न करके चलने का प्रयास हमको जरूर करना चाहिए। छोटी छोटी यात्राएं यहाँ लाभ देने वाली हो सकती हैं। अब शुरुआत करते हैं चतुर्थ भाव के साथ में। मैंने आपसे बारंबार निवेदन किया है और इस बार भी मासिक राशिफल के माध्यम से आपसे आग्रह कर रहा हूं कि जो भी जातक हृदय संबंधी रोगों से ग्रसित रहते हैं, सूर्यदेव जब भी चतुर्थ में अपने संक्रांति क्रम को लेकर चल रहे हों तो हमको हृदय को उद्वेलित करने से बचाना चाहिए स्वयं को। साथ ही साथ में जो प्रॉपर मेडिकेशंस होते हैं उनको लेकर चलें, जो बॉडी इंडिकेशंस देती है थकावट के और उसके साथ में ही कुछ एंग्जाइटी के इश्यूज के, मन में घबराहट के, उन सबको समझें और प्रॉपर बेस के ऊपर मेडिकेशन की ओर ज़रूर जाने का यत्न और प्रयत्न करें। आप घूमने फिरने के अंदर विश्वास रखते हैं, जैसे कि कोविड टाइम है तो घर में ही व्यक्ति जो एक तरह से अपने लिए टहलने की प्रवृत्तियों को लेकर चलता है, उन सबको ही दोहराते हुए आपको चलना चाहिए, ये एक निवेदन है। तो वहीं पर मानसिक सुख में कमी रहेगी, किंतु आप सूर्य उपासना को निरंतरता के साथ में जगह देते चले जाइएगा। किसी भी तरीके के वाहन की खरीद फरोख्त की ओर आपको जाना है तब भी थोड़ा सा वेट आपको करना चाहिए, किंतु नेटिव प्लेस के साथ में जोड़ के कोई और व्यक्ति विशेष को जोड़कर कामकाज की शुरुआत की आप रूपरेखा बना रहे हैं तो शुरुआती सत्रह दिन आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं।
वहीं पंचम भाव, आप देखें कि बुध की स्थितियां यहाँ पर है। फाइनेंस को रिलेट करती हुई कोई भी स्टडी के साथ में आप हैं, मैनेजमेंट को रिलेट करती हुई कोई भी स्टडी के साथ में आप चल रहे हैं, फैशन टेक्नोलॉजी संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में आपका अध्ययन अध्यापन दोनों ही चल रहा है, तो यहाँ आपको बेनिफिट मिलेगा। ये याद रखिएगा कि आकस्मिक धन लाभ के संयोग शेयर मार्केट जैसे कामकाज टेंडर संबंधी वर्क के साथ में जोड़कर सामने आ रहे हैं, जिनका भी आप बेनिफिट उठाएं। लंबे समय के किसी भी निवेश की ओर आप जाना चाहते हैं तब भी ये समय सही प्रवृत्तियों को दर्शाने वाला है। क्षमताओं में आपके लिए वृद्धि रहेगी, स्मार्ट वर्किंग अप्रोच बनी हुई है। संतान पक्ष को व्यापार में जोड़ना है या संतान पक्ष को लेकर कोई भी चिंताएं बनी हुई थी, ये महीना उसके समाधान के लिए, उन स्थितियों के समाधान के लिए काफी हद तक सार्थक सिद्ध होने वाला होगा, ये आप याद रखिएगा। तो वहीं पर जिन भी महिलाओं ने कंसीव कर रखा है, आप 12 टू 16 वीक्स की पोजीशंस के साथ में अभी चल रहे हैं, यात्राओं को टालना ही बेहतर रहेगा आपके लिए, ये मैं निवेदन फिर से दोहरा रहा हूँ। तो वहीं सिक्स्थ हाउस में अब केतु आ चुके हैं, तो इसी वजह से जो शत्रु पनपे हुए थे वो आकस्मिक तौर के ऊपर सामने आएंगे, कहीं ना कहीं उनकी फ्रस्ट्रेशन भी रहेगी, जिससे कि आपको ये मालूम चल जाए कि कौन सा व्यक्ति विशेष अपना है और कौन सा व्यक्ति विशेष अपना होने के बनावटीपन के साथ में चल रहा है। ये स्पेसिफिक क्लैरिटी केतु यहाँ मौजूद करवाने वाले होंगे। ऋण संबंधी स्थितियों में किसी भी तरीके की वृद्धि में आप जाने से बचिएगा। आपको एक अज्ञात भय नजर आता है, राहु उस अज्ञात भय को बढ़ाने वाले हो जाते हैं। हम ऐसे निर्णय ले लेते हैं जो कहीं पर भी सार्थक नहीं है। मेरा आपसे यहां पर भी आग्रह है कि ऐसे सारे ही निर्णय से बचकर चलें। जो नसों से संबंधित रोग होते हैं, नर्व्स को इफेक्ट करने वाले जो भी रोग होते हैं, उन सबसे आपको इस माह के अंतराल में सावधान रहना होगा। किंतु एक बात जरूर है कि कर्ज संबंधी समस्याओं से आप घिर कर चल रहे थे, आपका कर्म, आपका व्यापार, आपकी आजीविका के साधन, आजीविका के साधन के साथ ही साथ में भूमि संबंधित कार्य विशेष क्षेत्र, ये सब कुछ वृद्धि का एक नया आयाम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। इस बात को भी क्लैरिटी के साथ में आप लीजिएगा। तो वहीं सप्तम भाव में मार्गी होकर देवगुरु बृहस्पति गमन करने वाले हैं, तो इसी वजह से सबसे महत्वपूर्ण आधार जो यहाँ नजर आता है व्यापार में स्थायित्व का है, व्यापार में लाभ का है, व्यापार में किसी व्यक्ति विशेष के साथ में जोड़कर कामकाज को बढ़ाने का है। गृहस्थ जीवन के सहयोग से आप किसी भी कार्य को और निरंतरता में लेकर आना चाह रहे हैं, ऐसे सारे ही कार्यों की ओर बढ़ने की अपेक्षाएं रखना और उसमें विजय को हासिल करना अक्टूबर के महीने का एक प्रमुख आधार आपके लिए रहेगा। शिक्षा संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र के साथ में आप जुड़े हुए हैं तब भी ये समय आपके लिए बेहतरी दे रहा है। कमीशनिंग संबंधी कामकाज के अंदर भी यहाँ आपको सफलता मिल सकती है।
नौकरी से हटकर व्यापार की ओर जा रहे हैं, लोग आपको कह रहे हैं कि अभी का समय कैसा है वो आप देखो, किंतु आपको स्वयं पर विश्वास है, आप यहाँ पर भी अपॉर्चुनिटीज को देख पा रहे हैं, रिस्क नहीं ले रहे हैं, आप रिस्क कैलकुलेटिव अप्रोच में चलने का प्रयास कर रहे हैं, तो नौकरी से व्यापार की ओर शिफ्ट होना चाहते हैं, तब भी यह महीना सार्थकता आपको देने वाला होगा। हालांकि ऐसे निर्णय में दो साल तक संघर्ष है, किंतु संघर्षों में सकारात्मकता है और उसके बाद में आप अपने जीवन को एक नई हद के साथ में लेकर चलते चले जाएंगे, ये भी आप स्मृतियों में रखिएगा। तो वहीं अष्टम भाव में शनिदेव हैं, रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज के अंदर आपके लिए वृद्धि आएगी। आप विदेश में रह रहे हैं, एक शहर से दूसरे शहर के अंदर आपका कामकाज है, वहीं पर आपने अपना निवास भी एक तरह से स्थापित किया हुआ है। ऐसे सारी ही स्थितियों में आपके लिए स्टेबल मोड सामने निकल कर आ सकता है। मेटल संबंधी कार्य क्षेत्र में भी आपके लिए वृद्धि के सरोकार बनते चले जाएंगे, कहीं पर भी रुकने थकने की आवश्यकता नहीं। जो हिडन टैलेंट होता है वो भीतर ही भीतर नहीं रह जाए और हम कुंठित नहीं होते चले जाएं, उसको भी बाहर लाने का प्रयास करना। दुनिया क्या सोचेगी इससे दूर हटके हमें अपने कला के क्षेत्र को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करना आवश्यक रहेगा। तो वहीं भाग्येश भी स्वयं से द्वादश होकर अष्टम भाव के भीतर हैं। भाग्य का सहयोग भले ही कम हो, किंतु आपके कर्म की इच्छा शक्ति प्रबलता के साथ में चल रही है, तो कहीं पर भी कोई नेगेटिव पोजीशन लेकर आप चलने वाले नहीं रहे, ये मेरा आपसे निवेदन रहेगा। आध्यात्मिक चेतनाओं में थोड़ी सी कमी रह सकती है, किंतु अनुभव आपको बेनिफिट देने वाले यहाँ पर रहेंगे। ये भी एक स्पेसिफिक रिदम यहाँ नजर आती है। इस बात पर भी गौर करना होगा कि कर्मशीलता बनी हुई है, किंतु बिल्कुल किसी कार्य के थ्रेशोल्ड पर पहुंचकर निराशा आ जाना शनिदेव की तीसरी दृष्टि ऐसी प्रवृत्तियों को देने वाली हो जाती है। उससे आपको चार अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर के मध्य बचना होगा। तो वहीं दशम भाव में मंगल हैं और वो भी लगभग आप ये देखिए कि लंबे समय अंतराल के लिए यहाँ पर इनकी स्थितियां वक्री भी रहने वाली रहेगी। इसी वजह से मैं आपसे बारंबार ये निवेदन कर रहा हूँ कि जो ये मंगल की पोजीशंस है, टेक्नोलॉजी संबंधी फील्ड के अंदर आपको बेनिफिट देने वाली हो सकती है। और वहीं पर अगर आप किसी भी अनुशासन संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में हैं तब भी आपके लिए पॉजिटिव पोजीशंस रहने वाली रहेंगी, कहीं पर भी इनकार करने वाली बात दूर दूर तक भी नहीं है। यात्राएं सुखद संयोग दे रही है। वर्किंग एक्सपीरियंस के अंदर और एक्सपर्टीज के अंदर थोड़ी सी कमी यहाँ पर रह सकती है। अज्ञात भय से आप प्रमुखता के साथ दूर रहकर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। पिता के साथ कामकाज में है, डोमिनेट करने वाली अप्रोच से पूर्णतया आपको दूर रहना चाहिए, ये भी निवेदन मैं यहाँ करूँगा।
एकादशेश भी, लाभेश भी एक तरह से कर्म भाव के अंदर हैं, इसी वजह से आपके लिए कर्म के साथ बहुत गहरे से लाभ जुड़ा हुआ है। संतान पक्ष कहीं पर भी सलाह देती है तो उसको भी स्वीकार करके चलने का प्रयास आप करें और जो भी सलाह मिलती है हमारे जीवन के बेहतरीन परामर्श जाता है, वो लाभ की ओर हमको इंगित कर रहे हैं। ये एक तरह से संकेत हैं जो प्रकृति के माध्यम से निकल कर आते हैं, उसको कहीं पर भी नेग्लेक्ट करने का कार्य आप नहीं करें। किंतु ये ध्यान रखें कि कोर्ट कचहरी संबंधित कोई भी मामला चल रहे हैं, एकादश और द्वादश की स्थितियों के साथ मैं बता रहा हूं, कोई भी ऐसे मामला चल रहे हैं वहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा सजग रहकर चलना होगा। निर्णय अनिर्णय में जहां पर भी घिरे हुए हैं वहां पर भी आपको थोड़ा सा धीमापन रखना चाहिए। तो वहीं द्वादश के राहु आपको अज्ञात भय देने वाले होंगे। विदेश में रह रहे हैं, किसी अन्य शहर में रह रहे हैं तो वो प्रवृत्तियां और ज़्यादा बढ़ती चली जाएंगी। इस बात को स्पष्ट तौर के ऊपर आप ध्यान रखकर चलते चले जाइएगा। किंतु औषध विज्ञान के किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, ये समय बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो ये था अक्टूबर महीने का मासिक राशिफल मिथुन राशि के जातकों के लिए। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।